Hello students, today we will start chapter number 16 and this is the chapter of class 7th Gulliver's Voyage at Brobdingnag. जो स्टूडेंट्स ये चैप्टर है गुलिवर्स के गुलिवर के बारे में गुलिवर कौन थे? वो इंग्लैंड में रहने वाले थे और इंग्लैंड में और वो एक सर्जन थे और पहले उन्होंने एज अ सर्जन हॉस्पिटल में काम किया, लेकिन उन्हें घूमने फिरने का बहुत शौक़ था और उसके बाद क्या हुआ, उन्हें जो है एक शिप पर क्या मिल गई, जॉब मिल गई सर्जन की। अब वो बहुत खुश थे बिकॉज़ उन्हें जर्नीज़ का शौक़ था और उन्हें ये था कि शिप क्या होती है इधर उधर घूमती रहती है। तो उन्होंने अपनी फ़र्स्ट जर्नी है वो लिलीपुट में की और जो सेकंड जर्नी है उनकी वो उन्होंने की थी ब्रॉबडिन गैंग नैंग में। तो उनकी इस जर्नी में क्या था कि गुलिवर जो थे उन्होंने ये बात है ट्वेंटी जून सेवनटीन टू की, तब की बात है कि वो एक यात्रा पर निकले किसके साथ, कैप्टन जॉन निकोलस के साथ। इसी तरह वो एक साल लगभग घूमते रहे समुंदर में, उन्होंने पूरे संसार की जर्नी की और फाइनली क्या हुआ कि जो उनका शिप था, जो उनकी समुद्री जहाज़ था, वो एक स्ट्रोम में, वो एक स्ट्रोम में कैप्चर हो गया और जब वो तूफ़ान से टकराया, समुद्री तूफ़ान से, तो उस तूफ़ान ने उनकी, उन्हें वहाँ पर लाकर छोड़ दिया जहाँ पर, जिसके बारे में उन्हें पता ही नहीं था। और ऑन जून सेवनटीन सेवनटीन थ्री में जो सेलर्स थे वो एक ऐसी जगह पर आए जहाँ पर ऐसे सी शोर पर आए, किनारे पर आए गुलिवर के साथ, जिनके बारे में उन्हें कुछ भी नहीं पता था। तो जब उन्होंने लैंड किया वहाँ पर तो उन्होंने क्या देखा, जब वो किनारे पर आए तो उन्होंने क्या देखा कि वहाँ पर, कि वहाँ पर क्या था, एक जो लोग थे वो मॉन्स्टर थे। मॉन्स्टर लोग मॉन्स्टर नहीं थे, बट जो उनका साइज़ था वो मॉन्स्टर टाइप था, यानी कि जो गुलिवर थे, जो और उनके कंपेनियंस थे, वो उन लोगों के सामने बिल्कुल छोटे-छोटे लग रहे थे और उन्हें ऐसे लग रहा था कि जो उस सी शोर के पास लोग हैं वो एज अ जायंट हैं, राक्षस हैं, जो कि सिक्सटी फीट हाई हैं। तो इससे क्या हुआ, जब जो सभी सेलर्स थे वो डर गए और उन्होंने क्या किया, शिप को बैक कर लिया। लेकिन एक्सीडेंटली क्या हुआ, अनफॉर्चुनेटली कि गुलिवर क्या हुआ, वहीं पर रह गए, जो कि लैंड थी, जो कि एक आइलैंड था जिसका नाम था ब्रॉबडिन गैंग नैंग। तो अब क्या था कि Gulliver finds a road through field, तो उन्होंने एक कॉर्न फील्ड की तरफ उन्होंने एक रास्ता ढूंढा। कॉर्न फील्ड क्या होता है, मक्के का खेत, जहाँ जो कि उन्हें क्या लग रहे थे कि फोर्टी फीट हाइट लग रहे थे, बहुत ऊंचे ऊंचे थे। तो वो क्या कर रहे थे, कोन्स के साथ साथ चल रहे थे और उन्होंने क्या देखा आगे आके उन्हें पता चल रहा था, उन्हें क्या पता चला कि जो कोन्स हैं, जैसे फसल की कटाई हो रही थी तो वहाँ पर लोग क्या थे, उन्होंने साइथिस ले रखी थी, एक टाइप की कटिंग जो जिन जिनके साथ फसलों की कटाई होती है उस टूल को बोलते हैं तो फिर क्या किया गुलिवर ने, उन्होंने उस कॉर्न के साथ भागना शुरू कर दिया, उनके बीच बीच से उन्होंने भागना शुरू कर दिया। लेकिन क्या था, उन्हें बहुत मुश्किल हो रही थी गुलिवर को, क्योंकि जो कॉर्न थे वो बहुत लंबे लग रहे थे, बहुत ऊंचे लग रहे थे और गुलिवर क्या थे, बिल्कुल छोटे लग रहे थे। तो जो कॉर्न थे वो काफ़ी बड़े थे, तो इसलिए उन्होंने क्या किया, and he can't run past the leaf branches of the corn plant, तो इसलिए वो ढंग से भाग नहीं पा रहे थे। तो फाइनली क्या हुआ, उन्होंने finally Gulliver gives up and lies down in the furrow. तो उन्होंने क्या किया, जैसे ज़मीन के बीच दरारें होती हैं तो उन्होंने उस कॉर्न फील्ड के दरारों के बीच चलना शुरू कर दिया। अब वो वहाँ पर क्या सोच रहे थे, वो अपने बच्चों के बारे में सोच रहे थे और अपने बच्चों के बारे में और बीवी के बारे में सोच रहे थे, वाइफ के बारे में सोच रहे थे। और वो सोच रहे थे कि बहुत जल्दी क्या है, जो जायंट्स हैं वो एक्चुअली जायंट नहीं थे, ह्यूमन बीइंग थे, लेकिन जो गुलिवर का साइज़ था वो उनके सामने छोटा था, तो वो सोच रहे थे कि वो जायंट्स हैं वो उन्हें खा जाएंगे। तो this is the part one of this story. I hope you will understand and the next of this part we will do in next video. Have a nice day.